जारखंड में चल रही सियासी घमासान के बीच गांडे से भाजपा के पूर्विधायक जैप्रकाश वर्मा सहित कई राजनीतिक दलों के कारकरताओं ने आज मुख्यमंत्री हिमन्द सोरेन की उपस्तिती में जाममों का दामन धाम लिया भाजपा से नाराच चल रहे गांडे के पूर्विधायक जैप्रकाश वर्मा अपने समर्थकों के साथ सीम आवास पहुँचे सीम आवास में उनको पार्टी की सदस्ता दिलाई गई गिरेडी विधायक सुदिव्यकुमार सोनू के नित्रतु में गिरेडी जिला के कई जाममों कारकरता और जैप्रकाश वर्मा के समर्थक पहले ही मोरहबादी मैदान पहुँच गये थे आज जाममों का दामन धामने वालों में जमुआ से चुनाव लड़ चुके प्रदीभाजरा बगोदर से शत्रुग्न मंडल सहित कई आन्मे राजनीतिक पार्टियों के नेता शामिल हैं मुख्यमंत्री हेमन सोरेन ने कहा है कि जारखंड में आज कई शड्यंत्रकारी लोग पंडुब्बी से बाहर निकलने वाले हैं हम उन्हें खत्म करने की तैयारी कर रहे हैं बस आप लोगों का साथ मिलता रहेगा तो हम इन सभी को पूरी तरह से खत्म कर देंगे उन्हें पता है कि हेमन सोरेन पांच साल का कारिकाल पूरा कर लेते हैं तो वह सभी को राज्य से बाहर धकेल देंगे जाबुमों की सदस्यता लेने के बाद जैप्रकाश वर्माने मुख्यमंत्री हेमन सोरेन जारखंड की शान है उन्होंने कहा कि आज हेमन्द सोरेन के नित्रतु में जारखंड का विकास हो रहा है 15 साल से अधिक समय तक सत्ता का सुग्भोग चुकी भाजपा ने पहले राज्य को नुकसान किया वहीं आज हेमन्द सोरेन को E.D. के माध्यम से परिशान करने पर तुले हैं लेकिन हम उनकी साजिश को कभी भी पूरा होने नहीं देंगे मुख्यमंत्री ने कहा कि अब समय आद्या है कि जारखंड के अनुसूचित जाती, जन जाती, दलित, अल्पसंख्यक सभी लोगों को एक चुठोना होगा भाजपा का नाम लिए बिना हिमन सुरेन ने कहा कि जन लोगों ने 20 साल सत्ता का सुब्ध होगा उसने राज़ मिर्माण के बाद जारखंड को और पीछे धकेल दिया 20 साल का कारेकाल काफी दर्दनाक रहा है हमारी सरकार किसान युवा दलित के लिए काम कर रही है